Okay, let's start without wasting time. चलो देखते हैं कि कल क्या हो सकता है, आज कैसी शॉर्ट कवरिंग आई, क्या था क्या नहीं था, वो सारी चीज़ें प्लान करेंगे। नेक्स्ट डे में क्या होना है क्या नहीं होना है वो चीज़ को ध्यान में रखेंगे। एनीवेज मार्केट में देखते हैं। अभी जो भी लोग ADVISORY वाले हो, टेंशन बिल्कुल लेने की ज़रूरत नहीं है अगर ट्रेड्स नहीं मिल रहे हैं, बिकॉज जो एक प्लान करता है अपन, ठीक है, उस प्लान के हिसाब से अगर मार्केट नहीं चल रहा तो कोई बात नहीं, ट्रेड नहीं करेंगे, ठीक है, एटलीस्ट लॉस नहीं करना है इस मार्केट में, ठीक है। और बिल्कुल भी टेंशन लेने वाली बात नहीं जिसको भी इंडेक्स वाले लोग ट्रेड करते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। सबसे पहले क्या हुआ, कल डेटा हमारा बुलिश साइड पे था, ये चीज़ हमने देखा था, और इसके नीचे जाने पे अपने को शॉर्ट की साइड पे ट्रेड लेना था। मार्केट नीचे गया, पहली कैंडल नीचे गया और इस कैंडल के नीचे आपका 44,988 के नीचे जाके क्लोज करा कैंडल, जिससे लग रहा था ये नीचे आएगा, बट अगेन मार्केट ने <laughs> लास्ट में जाते जाते सारे लेवल्स उसने तोड़ दिए और हर जगह लग रहा था कि किसी जगह पे सेलिंग आई, किसी जगह पे नहीं आई, बस एक यहीं पे एक जगह थी जहाँ पे थोड़ा सेलिंग दिखा, उसके बाद अगेन मार्केट ने आपका शॉर्ट कवरिंग दे दिया और क्लोजिंग बिल्कुल बुलिश में दिया है। अब क्वेश्चन ये आता है नेक्स्ट आपके लिए कि क्या यहाँ से मार्केट वापस से ऊपर जाएगा कि मार्केट यहाँ से नीचे आएगा, कैसे तरीके से प्लान करेंगे। देखो एक चीज़ तो है कि बुल्स कितने तगड़े तरीके से उन्होंने रिएक्ट किया है आज के दिन, और एक ब्रेकआउट के सिनेरियो पे जाके उसने खड़ा कर दिया मार्केट। ये तो था कि मूव तो आएगा, किधर की भी साइड आएगा। अब आपके लिए सबसे पहले एक चीज़ ध्यान रखना, बड़ा ब्रेकडाउन जब भी आपको प्लान करना है, बड़ा जैसे हज़ार पॉइंट का हो तो 44,900 के नीचे करना है, एक चीज़। दूसरी चीज़ क्या है, यहाँ पे आपका सपोर्ट है। अब बहुत से लोग पूछते हैं कि ये वॉलेटिलिटी सर कब तक रहने वाली है, ठीक है। तो सिंपल आंसर है, एक आध दिन की और बात है जहाँ पे अनएक्सपेक्टेड मार्केट मूव कर रहा है, किधर की साइड जाना है किधर की साइड नहीं जाना है, ठीक है। तो वो आई थिंक फ्राइडे के बाद से वो चीज़ ठीक हो जाएगी और अपने को एक डायरेक्शन मिल जाएगा किधर की तरफ ट्रेड लेना है। एनीवे लेवल्स को नोट करते हैं, ठीक है। आप मेरे को ज़रूर बताना आज कमेंट्स में कि आपको लगा था कि मार्केट ऐसा तरीके से भागेगा या नहीं भागेगा, ठीक। चलो डेटा वाइज देखते हैं। डेटा से क्या पता चलता है कि मार्केट खुलेगा किस साइड पे, राइट। आपको ऊपर खुलना है नीचे खुलना है, किधर की साइड खुलेगा, वो आइडिया लगेगा। सबसे पहले अपन चलते हैं डेटा से ही स्टार्ट करते हैं एनएसई के, और यहाँ पे देखते हैं आज मार्केट में हुआ क्या, ठीक है। Nifty की है कल अपनी एक्सपायरी, ठीक। सबसे पहले देखोगे hugely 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 call writing uncover हुई है। पुट राइटर्स आपके twenty thousand, twenty one thousand eight hundred पे भी दिख रहे हैं और सारे कॉल राइटर्स जो हैं आज भागे हैं और ऊपर की तरफ शिफ्ट हुए हैं, ठीक है। एक चीज़ और ध्यान रखना, क्या चीज़ ध्यान रखना है, मैंने आपको एक चीज़ बताया था कि अगर आपका मार्केट किधर की भी साइड हो, इंट्राडे में इस डेटा को प्रेफर करना है जब तक मार्केट ऐसे कंफ्यूज कर रही है, ठीक है। Nifty मॉर्निंग में नेगेटिव थी, लेकिन bank nifty की अगर मैं बात करता हूँ तो bank nifty आपका शुरू से ही पॉजिटिव थी। मैंने फ्री वाले TELEGRAM पे भी शेयर किया था ये सेम चीज़, अपोजिट साइड डायरेक्शन का डेटा का, ठीक है। तो अगर आप डेटा के साथ चलोगे तो दिक्कत नहीं आ रही थी, ठीक। एनीवेज आगे बढ़ते हैं और वापस से ऑप्शन चेन पे आते हैं, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ नीचे आपकी पुट्स हैं 41 लाख, ठीक है, ठीक है, कॉल्स हैं, तो data bullish side obviously market day high पे क्लोज होगा तो आपका ये बुलिश साइड पे ही जाके क्लोज होना है ना। bank nifty पे आते हैं। आज हम लोग डेटा पहले देख रहे हैं, बाद में हम लोग चार्ट्स पे आएंगे, उल्टा कर रहे हैं आज, ठीक है।
ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फेबररी का डेटा चलेगा। Okay, five lakh, one lakh, four lakh, two lakh, one lakh, two lakh, two lakh, one lakh, okay ठीक है, तो कॉल पुट्स दोनों है। ओके ठीक, आते हैं वापस से अपना Nifty पे और bank Nifty पे, ठीक है। Forty five seven hundred now पे अगर यहाँ के ऊपर सेलर्स ने ट्राई किया था, देखो एक चीज़ ध्यान रखना कि जब भी आपको सपोर्ट बन जाती है आपकी, जो कोई रेजिस्टेंस टूटती है, बट वो कैसे पता करें जहाँ पे सेलर हारा है। इस जगह पे एक रेजिस्टेंस थी, अगर आपको ध्यान है forty five thousand seven hundred पे, राइट, और forty five thousand seven hundred पे सेलर्स ने ट्राई कर लिया, मार्केट नीचे आया और ब्रेकआउट दिया, उसके बाद भी लास्ट की दो कैंडल ये करी, यानी कि कल डेटा जो भी बने यहाँ से यहाँ तक आप एक ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ करोगे, जो करना है वो करना इस तरीके से। लेकिन अगर आप ध्यान से देखोगे तो forty five thousand seven hundred के नीचे पे ही अपने को सेलिंग के बारे में सोचना है, टुवर्ड्स फोर्टी फाइव फाइव हंड्रेड और इसके नीचे। कल अप्रोच सेल ऑन राइस की थी, बिल्कुल सही बात है, लेकिन डेटा ने सजेस्ट ही नहीं किया, इसलिए हमने ट्रेड ही नहीं लिया, ठीक है, एक भी ट्रेड नहीं लिया इस चक्कर में। LIVE TRADING में मैंने एक जगह पे ट्रेड था, उसमें मैं यहाँ पे मैंने शॉर्ट किया हुआ था, प्रॉफिट दे रहा था, bank Nifty में कॉस्ट टू कॉस्ट निकल गया, Nifty का एक स्ट्रैंगल शॉर्ट किया था और थोड़ा छोटा मोटा सा एस एल दे के निकला, मतलब बहुत बड़ा नहीं था, क्वांटिटी साइजिंग कम था because data के अगेंस्ट में ट्रेड कर रहे थे, ठीक है, तो चीज़ वो है, ठीक। Nifty में देखते हैं, Nifty में सेम चीज़ क्या हुआ है, अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे आपका एक आज अच्छे से शॉर्ट सेलर्स को भिगो भिगो के मारा है मार्केट ने, ये बात तो तय दिख रहा है साफ साफ, मतलब लिटरली कोई था जो ज़बरदस्त तरीके से बाइंग आने को लेके चला गया, ठीक है। यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ twenty five one thousand seven fifty अभी जोन आ गया, आपको याद होगा twenty one thousand eight hundred और सेवन सेवेंटी फाइव एक जोन था Nifty का, उसको वो पार करने में ईजिली तैयार रही। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सिक्स सेवेंटी फाइव पे आपका यहाँ पे एक बार लौटा था, सेलर्स ने ट्राई किया मार्केट को, सिक्स सेवेंटी फाइव आपका जोन था सिक्स एट्टी से सेवन हंड्रेड टेन के बीच का, उसने नीचे आया लेकिन वापस से ऊपर चला गया। तो सेवन सिक्सटी फाइव, अब तीन केसेस होने वाले हैं, gap up gap down sideways, ठीक है, एज पर प्लान, ठीक है। मेरे हिसाब से कल इसको डायरेक्शन ट्रेंड डिसाइड करना था, बट उसने अगेन उल्टा किया। अगर यहाँ से मार्केट ऊपर खुलता है तो फिर से हम लोग <laughs> अब क्या कर सकते हैं, कम क्वांटिटी में सेलिंग की साइड सोचेंगे, ठीक है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक अच्छी बाइंग आई है, कभी भी प्रॉफिट बुकिंग को आ सकता है अगर गैप अप खुलता है। अगर मार्केट साइडवेज खुलता है तो क्या, साइडवेज खुलता है तो वेट करते हैं कहीं ऊपर के लेवल पे, क्योंकि ऐसा कुछ हुआ नहीं है अभी मार्केट में जो डिसाइसिवली मार्केट को दे जाए, ऐसी क्या न्यूज़ आई है। मे बी अगर अभी मैं जहाँ बाहर ट्रैवल कर रहा हूँ मेरे पास वो न्यूज़ नहीं, क्योंकि पता कोई न्यूज़ की वजह से मार्केट भागा हो, लेकिन अगर न्यूज़ नहीं है तो जब तक ये आपका एट्टी वन थाउजेंड कौन सा लेवल आ रहा है, नाइन हंड्रेड, एक सेकेंड मैं वन डे का चार्ट लगाता हूँ, आपको थोड़ा सा आइडिया ज़्यादा लग जाएगा उस केस में आपको, हाँ, जहाँ से आप ट्रेंड रिवर्सल को मानोगे। ओके, वो यही लेवल है आपका twenty one thousand eight hundred ten से लेके एट फिफ्टी का ही लेवल है। इसके ऊपर क्लोजिंग पे ही हम लोग ट्रेंड रिवर्सल को मान लेंगे और ये सेलिंग आपकी फिनिश हो जाएगी। लेकिन कल का दिन is more important. आज बाइंग आई है, सबको दिख रहा है आज बाइंग आई है, ठीक है। शॉर्ट कवरिंग ज़्यादा कहूँगा मैं रादर बाइंग की जगह पे, तो शॉर्ट कवरिंग आपकी आई है। अगर कल फॉलोअप आता है, अगर फॉलोअप मतलब कल फॉलोअप बाइंग आपकी वापस से आती है, तब अपने को समझ में आ जाएगा, क्लोजिंग होती है कि हाँ यहाँ पे बुल्स स्ट्रॉन्ग है। नहीं तो आज का मूव मैं शॉर्ट कवरिंग का मूव को ज़्यादा प्रेफर करूँगी। मार्केट में शॉर्ट सेलर्स ज़बरदस्त थे, इंट्राडे में भी कल भी जो लोग कर गए थे सबको उसने फंसा दिया, ठीक है।
लेवल्स नोट कर लेना, जहाँ के लेवल्स के नीचे ऊपर नीचे करती है वही ट्रेडिंग करने का ज़्यादा बेहतर तरीका है। और हाँ, चीज़ ध्यान रखना ये, अगर कल मान लो मैं बुलिश में हूँ या बेयरिश में हूँ और अगर ये दोनों रेड में जा रहे हैं तो मैं क्यों अननेसेसरी करूँ स्टॉप लॉस की साइड, राइट। आज मैंने इसीलिए तो ट्रेड नहीं लिया क्योंकि ये ग्रीन था। अब शॉर्ट का ट्रेड मैं आपको देता, ऑब्वियस सी बात है फिर आपको दिक्कत हो जाती है उस केस में, है ना। जब वो ग्रीन हो रहा था तो नहीं करना है ट्रेड। ओके, ऊपर में कहाँ पे लेवल है आपका जहाँ से सेलिंग आई हुई है, यहाँ पे अगर आप देखोगे 21,950 और आपका सेकंड 928, तो एक लेवल ये मार्क करके रख लेना। और दूसरा लेवल अपना कौन सा आ रहा है, 750 का लेवल, ठीक है। व्हाट इफ़ मार्केट खुल जाए गैप डाउन इसके नीचे, 750 के नीचे ही गैप डाउन पे अपने को सेल के बारे में सोचना है, नहीं तो ध्यान से रखना गैप डाउन के केस में क्या होगा, ये मार्केट वापस से ऊपर लेके जाएंगे और एक एम पैटर्न बनेगा तब अपने को सेल करेंगे, क्योंकि गैप डाउन मतलब कोई न्यूज़ खराब है तभी गैप डाउन लग रहा है, राइट। तो करना क्या है, इन शॉर्ट स्ट्रेटेजी क्या है, कुछ नहीं करना है, क्वांटिटी साइजिंग कम रखनी है, जिधर की तरफ भी ट्रेड लेना है, ठीक है। रीज़न क्या है, मार्केट बहुत अनएक्सपेक्टेड, ट्रेंड नहीं है मार्केट का, आप ध्यान से देखो क्या दिख रहा है, वो कोई ट्रेंड दिख रहा है आपको, ना ही ऊपर नीचे का ट्रेंड है, किधर की तरफ भी ट्रेंड नहीं है। शॉर्ट कवरिंग कहाँ तक लेके जाए कहाँ तक नहीं, उसका कोई आइडिया नहीं होता, राइट। ओके, तो क्रक्स क्या निकला मार्केट में कि आपको पोजीशन साइजिंग कम रखनी है, जिधर की साइड भी ट्रेड लो, डेटा प्रेफर कर रहा है बोथ साइड का, मतलब बोथ साइड ग्रीन दे रहा है तो बुलिश पे जाओ, बोथ साइड रेड दे रहा है तो बेरिश पे जाओ, लेकिन कम क्वांटिटी में रखना बिकॉज मार्केट काफ़ी ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड है। एक दो दिन की और बात है, उसके बाद फिर अपना वापस से नॉर्मलाइज जैसे ट्रेडिंग करते हैं वैसे चलता रहेगा। तो आई होप को समझ में आया होगा। अभी के लिए इतना ही, see you next session, till then bye bye.